एलिजबेट ओल्सन की नियू रिलीज वी सिरीज लाव एंड डेथ जो ओफिशियली HBO Max की सिरीज है लेकिन आप इस सिरीज को प्राइम वीडियो पर भी देख सकते हो और इस सिरीज को देखने के बाद मैं इतना तो दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर तुम इस सिरीज को दे अंदरी एंड हो गई लाव एंड डेथ सिरीज में हमें टोटल साथ एपिसोर्स देखने मिलते हैं जो सभी करीब एक गंटे के आसपास के हैं ये सिरीज एक क्राइम ड्रामा सिरीज है जिसकी कहानी है 1980s की जिसमें हम एलन और पैट की फैमिली देखते हैं यानि कि हम दो फ लेकिन ऐसा नहीं है कि वो लोग एक दूसरे से प्यार नहीं करते हैं तो अब होता ये कि केंडी एलन की तरफ अट्रेक्ट होती है वो उसके साथ फिजिकल रिलेशनसिप रखना चाहती है यानि कि एक तरफ का अफैर लेकिन एक ऐसा अफैर जिसमें उन दोनों को अपनी फ आतम हो चुका था बट अब एक दिन केंडी बैटी के घर पर जाती है जहां पर बैटी बड़े ही प्यार से केंडी से पुछती है कि क्या तुमारे और मेरे पती एलन के बीच में अफैर था तब ओने स्टोकर केंडी कहती है कि हां हमारे बीच में अफैर था लेकिन वो अब ज्यादा गूसा आजाता है और वे एक एक्स यानी की कुहारी लेकर आती है और वो कैन्डी पर हमला कर देथें डोओंगों की बीच में लड़ाई होती है जिसमें कैन्डी से बैटी का खुं हो जाता है और फिर कैन्डी वहां से ऐसे चली जातली जैसे कुछ हुआ ही ना हो फिर पॉलिस इन्वेस्टिगेशन के बाद सारे सबुत केंडी की तरफी इसारा कर रहे थे फिर पूरी स्टोरी यही है कि केंडी निर्दो से या वो एक खुनी है और अंत में कोट का क्या फैसला आता है वो तुम्हें सिरीज में देखना मेरा इस सिरीज को दे देखने मिला यानि कि बैटी के मडर का वो जब सीन हम पहली बात देखते है तो एक नॉर्मल सा मडर लगता है हमें पता चलता है कि केंडी ने एक्स यानि के कुवारी के साथ बैटी को मार दिया लेकिन जब फिर कोट के अंदर केंडी explain करती है कि क्या हुआ था किस तरीके स और ये बात मुझे पता है कि Elizabeth Olsen को cooking बहुत ही ज़्यादा पसंद है तो साहे दुनों ने director को कहा होगा कि अगर मुझसे acting करवानी है तो मेरे ज़्यादा तर scene cooking के साथ होने चाहिए क्योंकि इस series के अंदर ज़्यादा तर उनके scene cooking करते हुए ही है इस love and death series को तुम आराम से एक दिन के अंदर देख लोगे और जैसा मैंने तुमें बताया कि इसमें 7 episode है सभी एक गंडे के आसपास के तो अगर तुम कहीं पर काम पर जाते हो, college जाते हो या फिर school जाते हो क्योंकि ये एक अच्छी series है, इस वक्त तुम इस series को English में देख सकते हो, ये series officially Hindi dubbed नहीं है लेकिन मैं तो तुमें यही कहना चाहूँगा कि इस series को English में सब्टाइटल के साथ देख लो ये series के अंदर थोड़े बहुत sexual scene है, उतने कुछ hard नहीं है, लेकिन थोड़े बहुत ऐसे sexual scene है और साथ में kissing scene जो कि Hollywood की movie your series में होते ही है, तो इसे तुम अपने family के साथ मत देखना, अके लिए देखोगे तो सही रहेगा और इस series को में 10 में से 8 की rating देना चाहूँगा, क्योंकि ये series मुझे पसंद आई, तुम भी अगर थोड़ा सा भी ऐसा मणने तो जरू से देखना मज़ा आएगा तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में, अगर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल एकें दबादेना, जिससे तुमें more your series later, ऐसे ही मज़ेदार वीडियो मिलती रहे और एक हाँ बात, अगर तुमने series को देख लिया तो तुम्हें कैसे लगी, तुम्हारा क्या रिवीव है, तुम्हारी क्या रेटिंग है, ये comment में बता देना